नमस्कार दोस्तों, welcome to Dr Perfume YouTube channel. मेरा नाम है सिद्धार्थ और गाइस जैसे हमने इस साल का टॉप 10 डिओड्रेंट्स का लिस्ट लाया था, वैसे ही आप सभी के रिक्वेस्ट के बाद इस साल के हम टॉप 10 summer perfumes का लिस्ट लाए हैं। तो इस गर्मी के मौसम में अगर आप कुछ बेहतरीन परफ्यूम्स देख रहे हैं जो कि यूनिक स्मेलिंग हो, अच्छी लास्टिंग हो, बजट में भी पड़े है और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के मिले हमें, तो उसके लिए आप इस लिस्ट में से अपने चॉइस के हिसाब से देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं ये लिस्ट टॉप 10 summer perfumes का। तो दोस्तों शुरू करते हैं नंबर 10 से। नंबर 10 पे हमने रखा है envy की तरफ से envy एलिगेंट। जैसे कि ये बॉटल आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर बॉटल है। तो ये जो है ये 100 ml का बॉटल है और ये 100 ml का बॉटल करीब आपको 495 रुपीज़ में मिल जाएगा। envy एलिगेंट की अगर हम खुशबू की बात करें तो जैसे इसका नाम है काफ़ी एक प्रीमियम स्मेलिंग फ्रेग्रेंस हमें मिल जाता है। और फ्रेश है, थोड़ा सा यूनिक स्मेलिंग है, कुछ इसमें हमें स्पाइसेस का काफ़ी बढ़िया एक मिक्सचर देखने मिलता है। इसमें एक वुडी एसेंस भी हमें बेस में देखने मिलता है। तो ओवरऑल ये फ्रेग्रेंस का जो कॉम्बिनेशन है ये इसे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम स्मेलिंग बनाता है। एक काफ़ी ऑफिस वेयर टाइप का आपको मिल जाता है, कुछ स्पेशल ओकेशंस के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ है दोस्तों कि ये थोड़ा सा माइल्ड किस्म का फ्रेग्रेंस है, तो अगर आप एक थोड़ा सा माइल्ड किस्म का फ्रेग्रेंस देख रहे हैं तो आप ज़रूर इसे ट्राई कर सकते हैं। नंबर 9 पे हमने बॉम्बे शेविंग कंपनी की तरफ से मेक्सिको रखा है। तो मेक्सिको जो है दोस्तों एक फ्रेश एंड क्लीन किस्म का फ्रेग्रेंस हमें मिल जाता है। कुछ आफ्टर शेव वाइब के साथ कुछ बार्बर शॉप हल्की सी हमें वाइब मिल जाती है, मगर ओवरऑल एक जेंटलमैन्स फ्रेग्रेंस आपको मिल जाता है। थोड़ा सा सिंपल किस्म का है, फ्रेश एंड क्लीन है, कुछ ज़्यादा इसमें हमें अलग नहीं देखने मिलता है, मगर आप अगर एक जेंटलमैन्स फ्रेग्रेंस देख रहे हैं तो आप बॉम्बे शेविंग कंपनी का मेक्सिको जो है ये ट्राई कर सकते हैं। इसका स्मेल जो है हमें थोड़ा सा यार्डली लंदन जेंटलमैन क्लासिक की तरह थोड़ा सा देखने मिलता है। इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो करीब 500 से लेकर 520 रुपए में इसका जो 100 ml वाला बॉटल है वो आपको मिल जाएगा। नंबर 8 पे हमने रखा है मिनिसो की तरफ से नाइट्स टेल। तो नाइट्स टेल जो है हमें एक काफी बढ़िया क्लोन मिल जाता है CK1 का। तो CK1 का अगर आप एक बेहतरीन क्लोन देखना चाहते हैं तो आप जरूर इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके खुशबू की अगर हम बात करें तो ये हमें एक फ्रेश किस्म का फ्रेग्रेंस विथ काफ़ी बेहतरीन लैवेंडर के वाइब के साथ, थोड़ी सी फ्लावरी एसेंस के साथ देखने मिल जाता है। मॉर्निंग टाइम में, इवन गर्मियों के मौसम में एक बढ़िया एहसास के लिए आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इसके प्राइस की अगर हम बात करें तो ये 30 ml वाला बॉटल जो है ये आपको करीब 320 से लेकर 330 रुपीज़ में मिल जाएगा। नंबर 7 पे हमने the man company की तरफ से वाटर रखा है। तो the man company water जो है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, फ्रेश कैटेगरी का है। अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फ्रेग्रेंस देख रहे हैं तो आप वाटर को ट्राई कर सकते हैं। जैसे इसका नाम है वैसे ही आपको एक एक्वेटिक मरीन वाला वाइब जो है वो देखने मिलेगा, एक वाटरी वाइब जो आता है तो उस किस्म का एसेंस देखने मिलेगा। थोड़ी सी लेमनिश वाइब आपको देखने मिलेगी और हल्का सा एक स्पाइसेस का एसेंस देखने मिलेगा।
इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो 299 रुपीज़ में ये हमें 60 ml वाला बॉटल देखने मिलता है। तो अगर इस गर्मी के मौसम में आप एक फ्रेश किस्म का फ्रेग्रेंस देख रहे हैं ठंडक के एहसास के लिए, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो नंबर 6 पे हमने रखा है काफ़ी एक यूनिक किस्म का फ्रेग्रेंस जो कि है blanko की तरफ से बिलियनर। तो blanko का जो बिलियनर है वो हमें काफ़ी बढ़िया एक क्लोन देखने मिल जाता है अरमाफ के क्लब दी नुई इंटेंस का। अरमाफ क्लब दी नुई इंटेंस जो कि क्रीड एवेंटस का क्लोन है, उसका हमें काफ़ी बढ़िया एक क्लोन देखने मिल जाता है। इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो करीब 699 रुपीज़ में हमें ये 100 ml का इसका जो बॉटल है वो ऑनलाइन देखने मिलता है। और इसकी खुशबू की अगर हम बात करें तो इसमें फ्रेशनेस है, एक हल्की सी ब्लू वाइब है, मगर पाइनएप्पल की हमें एक काफ़ी बढ़िया वाइब मिल जाती है विथ स्मोकी एसेंस। तो ये जो एसेंस है हमें पूरा ही blanko में देखने मिलता है। तो नंबर 5 पे हमने रखा है bella vita की तरफ से स्काई एक्वेटिक। तो स्काई एक्वेटिक जो है, जैसे कि इसका नाम है, एक एक्वेटिक किस्म का फ्रेग्रेंस है, उससे भी ज़्यादा ये एक ब्लू किस्म का फ्रेग्रेंस है। और स्काई एक्वेटिक जो है ये हमें काफ़ी बढ़िया ब्लू दी शनैल का क्लोन देखने मिलता है। तो इसमें इन्होंने काफ़ी बढ़िया ब्लू दी शनैल का एसेंस लाया है, स्प्रे करते ही इमीडिएटली पता चलता है। तो bella vita का जो एक्वेटिक स्काई है, इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो करीब 499 रुपीज़ में इसका 100 ml वाला बॉटल जो है वो हमें देखने मिलता है। तो इसके खुशबू की बात करें तो वही हमें ब्लू दी शनैल का वाइब देखने मिलता है, वही स्पाइसीनेस देखने मिलता है, वही ब्लू वाइब देखने मिलता है। हालांकि लास्टिंग में थोड़ा सा एवरेज लगा है मुझे, मगर ओवरऑल काफ़ी बढ़िया क्लोन देखने मिल जाता है और गर्मियों के मौसम में आप इससे अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नंबर 4 पे आ जाते हैं। नंबर 4 पे हमने रखा है the man company की तरफ से जो polo woods का सीरीज है, इसमें से ब्लू वाला फ्रेग्रेंस। तो polo woods के सीरीज में हमें काफ़ी सारे अलग अलग किस्म के फ्रेग्रेंस मिल जाते हैं, उसमें से जो ब्लू वाला है एक काफ़ी बढ़िया समर किस्म का फ्रेग्रेंस हमें मिल जाता है। इसमें फ्रेशनेस के साथ माइल्ड स्वीटनेस का वाइब हमें आता है। तो अगर आप एक सिर्फ फ्रेश कैटेगरी का नहीं देख रहे, एक कुछ अलग किस्म का देख रहे हैं, तो आप ज़रूर polo woods का जो ब्लू है इसे ट्राई कर सकते हैं। इसमें माइल्ड हमें स्वीटनेस देखने मिलता है, हल्का सा बेस में हमें एक एम्बरी वाइब मिलता है, मगर ओवरऑल एक सिट्रसी फ्रेश किस्म का summer फ्रेग्रेंस मिल जाता है। इसके प्राइस के बारे में बात करें तो करीब 440 से लेकर 450 रुपीज़ में हमें इसका 100 ml का बॉटल जो है देखने मिलता है। आ जाते हैं हमारे आखिरी 3 फ्रेग्रेंस में। हालांकि दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि इन सारे ही फ्रेग्रेंसेस में सभी जो फ्रेग्रेंस है मोस्टली वो काफ़ी बढ़िया कैटेगरी के हैं, बढ़िया लास्टिंग भी मिल जाते हैं, बजट में मिल जाते हैं, तो इन सभी में से किसी को भी आप ट्राई कर सकते हैं। और दोस्तों अगर यहाँ तक आपने वीडियो देख लिया है तो आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं चैनल भी सब्सक्राइब करने के बारे में, क्योंकि इससे हमारा काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन बढ़ता है। तो आ जाते हैं नंबर 3 फ्रेग्रेंस पे। तो नंबर 3 पे हमने रखा है beardo की तरफ से मरीनर। तो beardo का जो मरीनर है ये कुछ समय पहले मैंने लिया था और काफ़ी बढ़िया मुझे इससे रिजल्ट्स मिले हैं। और मरीनर का जो खुशबू है वो हमें एक काफ़ी बढ़िया क्लोन देखने मिल जाता है डेविड ऑफ कूल वाटर का। तो डेविड ऑफ कूल वाटर का अगर आप एक बजट में क्लोन देख रहे हैं तो आप ज़रूर beardo का मरीनर जो है इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो करीब 290 से लेकर 300 के बीच में हमें इसका जो 50 ml वाला बॉटल है वो देखने मिलता है। और इसकी खुशबू की अगर हम बात करें तो वही मरीन वाइब हमें देखने मिलता है, वही एक्वेटिक वाइब देखने मिलता है, फ्रेशनेस के साथ साथ एक कूलिंग वाइब भी हमें देखने मिलता है। तो एक काफ़ी अच्छा फ्रेग्रेंस मिल जाता है। नंबर 2 पे हमने रखा है हमारे बजट कैटेगरी का सभी का काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा fogg की तरफ से एक्सप्रेसियो। हाँ दोस्तों, fogg एक्सप्रेसियो जो है आज भी काफ़ी बढ़िया एक फ्रेग्रेंस मिल जाता है हमें, बजट कैटेगरी में मिलता है और समर के लिए एक बहुत ही बढ़िया चॉइस हो जाता है। तो 100 ml का इसका जो बॉटल है करीब हमें 325 रुपये में, 330 रुपये में देखने मिलता है, जो बहुत ही ज़्यादा बजट में पड़ता है 100 ml की क्वांटिटी ध्यान में रखते हुए। ये जो है एक फ्रेश कैटेगरी का फ्रेग्रेंस है विथ हल्की हल्की स्पाइसीनेस मिल जाती है हमें और काफ़ी बढ़िया इससे हमें लास्टिंग भी देखने मिल जाती है। ड्राई डाउन में जाके थोड़ा सा पाउडरी हो जाता है। ओवरऑल समर के लिए ये फ्रेग्रेंस जो है काफ़ी बढ़िया चॉइस हो जाता है। इसे आप मॉर्निंग हो या इवनिंग हो कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आ जाते हैं हमारे नंबर 1 फ्रेग्रेंस पे। तो नंबर 1 पे हमने रखा है park avenue की तरफ से जो फ्रेग्रेंस है park avenue यूफोरिया। तो दोस्तों park avenue का जो हार्मनी है, जैसे मैंने पहले कहा है कि वो डियोर सवाज का हमें काफ़ी बढ़िया क्लोन मिल जाता है, मगर थोड़ा सा हमें एवरेज लास्टिंग उसमें से देखने मिल जाता है। उस हिसाब से अगर हम यूफोरिया की बात करें तो ये काफ़ी एक बढ़िया फ्रेग्रेंस हमें मिल जाता है, क्वालिटी इसमें काफ़ी अच्छी हमें देखने मिलती है और काफ़ी ज़्यादा बजट में भी पड़ता है। करीब इसका जो 100 ml वाला बॉटल है वो हमें 370 से लेकर 380 रुपीज़ के बीच में 100 ml का park avenue यूफोरिया मिल जाता है। इसके खुशबू की अगर हम बात करें तो इसमें हमें काफ़ी बढ़िया बर्गामोट का एसेंस देखने मिलता है, थोड़ा सा एम्ब्रोक्सिन का वाइब मिल जाता है, हल्की सी जैस्मिन की वाइब मिल जाती है। ड्राई डाउन में थोड़ा सा हमें माइल्ड एम्बरीनेस, स्वीटनेस मिल जाता है और हल्की हल्की स्पाइसीनेस भी देखने मिल जाती है। मगर ओवरऑल ये जो फ्रेग्रेंस है एक फ्रेश कैटेगरी का फ्रेग्रेंस है और बजट में एक प्रीमियम क्वालिटी का फ्रेग्रेंस हमें park avenue से मिल जाता है। तो दोस्तों ये था इस साल का हमारा top 10 summer perfumes का लिस्ट। इस लिस्ट में हमने काफ़ी बढ़िया क्लोन्स भी ऐड किए हैं, काफ़ी बढ़िया और महंगे डिज़ाइनर fragrances के क्लोन्स आपके लिए हम लेके आए हैं और प्लस ये समर सीजन के हिसाब से काफ़ी बढ़िया फ्रेग्रेंस है। तो इन सभी में से जो आपके चॉइस ऑफ प्रेफरेंस है और जिस फ्रेग्रेंस का आप क्लोन देख रहे हैं, अपने बजट के हिसाब से, खुशबू के हिसाब से आप फ्रेग्रेंस सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये top 10 summer perfumes का लिस्ट कैसा लगा आपको ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। और इन सब में से अगर आप किसी को इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर इस समर किसी और फ्रेग्रेंस का आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। कैसा लगा आज का वीडियो जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। फ्रेग्रेंस से रिलेटेड ऐसे ही नए नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you friends, जय हिंद।